वाइस वेलकम बेक तो माई यूट्यूब चैनल और आज हम बात करने जा रहे हैं अडोब्डेस की स्केच्च बुक के बारे में स्केच्च बुक जो कि सभी आर्टिस्स यूज करते हैं और कुछ लोगों को पता नहीं कि कैसे यूज किया जाता है तो आज हम उनकी हल्प करने वाले हैं और हम बताने वाले हैं कि कैसे वो अराम से एक डिजाइन कस्टम कर सकते हैं स्केच्च बुक में वैसे स्केच्च बुक जो की सौट्टेर है वो हर किसी ओप्रेटिंग सिस्टम के लिए बना है और जो बाकी हैप्स है वो भी यूज कर सकते हैं तो चलिए आज बताते हैं आपको कि कैसे यूज करता है मेरे पास फिलाव है आई-पैड का 11.5 इंचेज आई-पैड एयर जो कि मैं अपने वर्ग के लिए यूज करता हूँ मान लिजे कि क्लाइंट आपके पास आ रहा है वो कहता है कि मुझे कोई डिजाइन बनवाना है जो कि मैं देखना चाहता हूँ कि मेरे स्किन पर कैसा लगेगा तो आप मुझे बताइए कि वो कैसे होगा तो उसका एक easy function है आप जो tool section है उसमें यह add image का option आता है जो यह आप देख रहे हैं पिक बनी हुए उस पर plus का sign है इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो यह ऐसे आपकी gallery खुल जाएगी मान लिजे कि मैंने यह hand की big client की ली हुई है पहले से मैं इसको ले लेता हूं इससे हम अपने इसाप से page के साफ से सेट कर सकते हैं मुझे size से यह हम इसे done करें उससे पहले अगर आप इसे charge रोटेट कर सकते हैं इसको flip कर सकते हैं इसका perspective भी change कर सकते हैं जो कि आपको tool section में दिख रहा होगा अब हम इसे done करते हैं अब हमें क्या करना है दुबारा add image पर click करना है मान लिजिए कि client बोलता है कि मुझे यह design चाहिए king वाला मैं masking वाले design को choose कर लेता हूँ अब आपके सामने मैं चूज कर लिया इसे मैंने अपने हिसाब से बड़ा चोटा जैसे भी हमें चाहिए वैसे कर लिया मालीजी कि मैंने चोटा कर लिया done अब जो layer section है वो हमें help करेगा अब मैं इस layer पर click करूँगा right मतलब click किया इसके बाद जो white background है वो खतम हो चुका है अब tool section में यह जो four arrows आपको दिख रहे हैं यह यह जो function है यह इस image को move करने के काम आएगा ध्यान देने वाली एक बात जरूर यह है कि जिस जो layer selected होगी वही layer move होगी अब यह देखिए done अब आप देख सकते हैं कि हम client को यह reference दे सकते हैं कि itadu आपके हाथ पर कैसा लगेगा तो ठीक है दोस्तों thank you video देखने के लिए बहुत बहुत चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर दीजेगा यह part 1 था यह iPad का जो sketchbook है software काफी बड़ा है तो इसके उपर हम और भी parts बनाएंगे बाकि अगर आपको कुछ questions, queries या आपको कुछ शिका साइथ हो आप comments में जुरूर बता सकते हैं thank you